BHOJPURI में अरविंद अकेला कल्लू एक ऐसे कलाकार हैं जिनका विवादों से दूर दूर तक नाता नहीं होता है। शायद ही आपने कभी अरविंद अकेला कल्लू को किसी विवाद में फंसते देखा होगा या किसी विवाद में उनका नाम आते देखा होगा। बड़ी ही नीट एंड क्लीन छवि रखते हैं, छोटे हैं सभी से, इसलिए सभी के प्यारे हैं। फिर वो चाहे पवन हो, खेसारी हो, रितेश हो या फिर प्रदीप पांडे चिंटू हो, सभी के मित्र भी हैं ये और सभी के चहेते भी हैं ये। इन्हें आप किसी एक ग्रुप में बांट नहीं सकते। निरहुआ तो इन्हें अपना छोटा भाई मानते हैं। लेकिन अचानक से जब खेसारी लाल यादव की ये क्लिपिंग वायरल होने लगी, जहां वो सभी कलाकारों को छोटा बता रहे हैं, तब से अरविंद अकेला कल्लू, जो कि हाल ही में खेसारी के गाने पानी पानी पे डांस करते नजर आए थे और उनका इस गाने में सपोर्ट करते हुए नजर आए थे, वो लाइमलाइट में आ गए। लोगों का या यूं कह ले अरविंद के फैंस का ये कहना था कि आपको खेसारी लाल यादव से कोई रिश्ता नहीं रखना चाहिए, क्योंकि खेसारी लाल यादव मुंह पर कुछ और है, पीठ पीछे कुछ और है। आप अगर पवन के खेमे में हैं तो आप उन्हीं के खेमे में रहिए। पर इन सब पर अपनी चुप्पी तोड़ते हुए कल गाजियाबाद में हुए स्टेज शो में कल गाजियाबाद में हुए स्टेज शो में अरविंद अकेला कल्लू ने कुछ चीजें साफ कर दी। पहली तो ये कि वो किसी के खेमे में नहीं है, दूसरी ये कि BHOJPURI का सम्मान करते हैं और जो लोग उन्हें बोल रहे हैं ये उनकी राय है, यानी कि ये सब कुछ खेसारी लाल यादव की राय है, उनकी राय नहीं है। उनकी नज़र में कोई छोटा या बड़ा नहीं है, दर्शक ही भगवान है। यानी ये सब चीज़ें कहकर ये कह चुके हैं अरविंद अकेला कल्लू कि वो पहली बात तो किसी के खेमे में नहीं है, दूसरी बात ये है वो किसी विवाद में फंसना नहीं चाहते, और तीसरी अहम बात जो है वो ये कहना चाह रहे हैं कि भले ही वो लोग मेरे बारे में कुछ भी बोले, लेकिन मुझे उनके बारे में नहीं बोलना है, वो बड़े हैं और उन्हें मुझसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है। यानी ये सारी बातें कहकर एक बहुत ही बड़े बड़प्पन का एहसास यहाँ पर अरविंद अकेला कल्लू ने कराया है। साथ ही साथ अरविंद ने विरोधियों का मुंह भी शांत करवाया है, जो कि ये सोच रहे थे कि अरविंद लाइव आएंगे और बहुत कुछ कहेंगे। आपको बता दें कि रितेश पांडे लाइव आए, समर सिंह लाइव आए, लेकिन इन विवादों में ना फंसते हुए अरविंद लाइव आए भी नहीं और अपने स्टेज शो से बहुत बड़ी बात कही है, जो कि आज की सबसे बड़ी खबर है। BHOJPURI जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल न भूलिए।